अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं ArzooKazmi और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें अपनी न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जिस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्लीज़ बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आती है आपको नोटिफिकेशन आ जाए। अब देखें ना, मैं आपसे सिर्फ यही तो रिक्वेस्ट करती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिए और लाइक का बटन दबा दीजिए। पैसा वैसा तो हम नहीं मांगते भाई अपने चैनल पे, और ना ही हम चाहते हैं कि हमारा कोई इस किस्म का, ना ही कोई आगे जाके कोई प्लान है या कोई इरादा है। हम हरगिज़ अपनी ऑडियंस से कोई पैसा वैसा नहीं मांग रहे, लेकिन इतना फेवर ज़रूर मैं मांगती हूँ कि जी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिए और लाइक के बटन को भी जो है वो क्लिक कर दीजिए। चाहे वीडियो अच्छी लगे या ना लगे वो एक अलग बात है, लेकिन लाइक के बटन को कीजिएगा, डिसलाइक के बटन को ना कर दीजिएगा। आप लोगों को भी ना पता कुछ भी कहते हैं। खैर हम बढ़ते हैं आगे, हम चलते हैं जी आज की न्यूज़ की तरफ और आ, सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल आसिम मुनीर साहब की। जी हाँ, जनरल आसिम मुनीर साहब जो कि Pakistan के आर्मी चीफ हैं, आजकल अमेरिका के विजिट पर हैं और वैसे तो खैर अमेरिका वो गए हैं डिफेंस पे बात करने के लिए। ये भी कहा जा रहा है कि जो टीटीपी और टीजेपी और पता नहीं कौन कौन सी पी जो है वो मिलके Pakistan के ऊपर अटैक किए जा रहे हैं, उनके बारे में बात की जाएगी। उनको कहा जाएगा, अमेरिका को कहा जाएगा कि जी वो जो आप लोग अपने कीमती हथियार और क्या कुछ छोड़ के चले गए, तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि हमें भी कुछ पैसा दे दीजिए, हमें भी कुछ हथियार दे दीजिए ताकि हम मुकाबला कर सकें तहरीक तालिबान Pakistan का। वैसे अमेरिका वाले भी कहते होंगे ये तहरीक तालिबान Pakistan है तो पाकिस्तानी, तो फिर आखिर Pakistan वालों से कंट्रोल क्यों नहीं हो रहे। खैर हमसे यहाँ पे कोई भी कंट्रोल नहीं होता, ये बात भी सभी लोग जानते हैं, चाहे वो हमारे सिविलियन गवर्नमेंट हो, चाहे हमारी आर्मी हो, चाहे एजेंसीज हो, हर कोई हमारे यहाँ जो है ना स्यापा ही स्यापा है। खैर मैं आपको आगे बता रही थी कि जी आर्मी चीफ जो है वो अमेरिका पहुंचे हुए हैं और अमेरिका में वैसे तो खैर उन्होंने डिफेंस पे बात की और कई दूसरी चीज़ों के ऊपर अमेरिका की जो वहाँ की जो गवर्नमेंट है और वहाँ के जो लोग हैं उनसे उन्होंने बात की, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने 370 का मुद्दा भी उठाया है। उन्होंने कहा है कि जी भारत ने ये बहुत गलत किया है, भारत ने जो है पहले देखिए जी 370 जो है उसको हटा दिया और वो करके और अपनी बाकी के India के साथ, बाकी के भारत के साथ कश्मीर को जोड़ दिया, जो कि एक गलत बात है। Pakistan से बात किए बगैर, Pakistan को इन्वॉल्व किए बगैर इस किस्म की बातें की जा रही हैं। वो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है और उसके ऊपर भारत ऐसा नहीं कर सकता। उसके बाद वहां पर जो केस किए गए उसके अगेंस्ट, यानी कि महबूबा मुफ्ती और कई दूसरे जो कश्मीरी लीडर है उन्होंने इस 370 को हटाए जाने के ऊपर जो केसेस किए थे आ, उसके ऊपर भी उनको उल्टा जवाब आ गया और वहां की सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि जी आ, भारत की गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल इस किस्म का डिसीजन ले सकती है। अब जाहिर है Pakistan में एक हड़बड़ी है, एक तरह की ये बात की जा रही है कि भाई ये क्या हो गया, ऐसे नहीं होना चाहिए था और कैसे इस चीज को रोका जाए। वैसे बहुत टाइम से लोगों को एक उम्मीद थी Pakistan में और यही सोचा जा रहा था, यही समझा जा रहा था कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो यकीनन जो भारत मतलब जो भारतीय गवर्नमेंट चाहती है उससे अगेंस्ट आएगा और जो Pakistan की गवर्नमेंट चाहती है उसके फेवर में आएगा, यानी कि एक बार फिर 370 लागू कर दिया जाएगा, एक बार फिर 370 लगा दिया जाएगा कश्मीर में। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस चीज को लेके Pakistan की गवर्नमेंट हो, एस्टेब्लिशमेंट हो, Pakistan की आर्मी हो या आर्मी चीफ हो, सभी शदीद नाराज और परेशान है। और यही बात अब आर्मी चीफ ने जाकर अमेरिका से भी की है और उनका यही कहना है कि जी 370 जो है उसको दोबारा लगवाया जाना चाहिए था और भारत बहुत गलत कर रहा है कश्मीर में। लेकिन अब उसके ऊपर अमेरिका ने क्या जवाब दिया ये तो अभी तक कुछ कंफर्म नहीं है, लेकिन यकीनन अमेरिका ने यही कहा होगा कि जी आप लोगों का आपस का मामला है या ये India का अपना मामला है कि वो कश्मीर में क्या करते हैं और क्या नहीं करते हैं। मगर ये जरूर है कि जो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, जी हाँ, मेरा ख्याल था कि शायद आर्मी चीफ जब अमेरिका जाएंगे तो शायद वो ये कश्मीर कश्मीर वाला गाना ना गाएं जो कि कई सालों से Pakistan गाता है, चाहे वो यूनाइटेड नेशन में जाएं, चाहे अमेरिका जाएं, चाहे चाइना जाएं या दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, अमेरिका अमेरिका जाए या किसी भी आ, कह लीजिए कंट्री में हो, लेकिन वो कश्मीर कश्मीर करना नहीं छोड़ते। लेकिन एक बार फिर हमारी सोच, हमारे जैसे कई लोगों की जो एक सोच थी कि ऐसा नहीं होगा, वो गलत साबित हुई और आर्मी चीफ ने जाकर फिर कश्मीर का गाना या कश्मीर का आलाप जो है वो फिर शुरू कर दिया। बहरहाल ये शायद एक तरीका होगा, एक चीज होगी कि जी जब भी कोई Pakistan से जाएगा, चाहे वो हेड ऑफ स्टेट हो, चाहे वो आर्मी चीफ हो, चाहे वो कोई भी ऐसा ऑफिशियल है जो कि गवर्नमेंट के साथ है, तो वो जाकर एक बार कश्मीर कश्मीर जरूर करेगा, क्योंकि इसके बगैर मुझे लगता है हम लोगों को खाना हजम नहीं होता है या मुझे लगता है हाजमोला की गोली काम नहीं करती। लेकिन Pakistan को इसमें से निकलना होगा, लेकिन निकलेंगे कैसे, निकलने को तैयार ही नहीं है। जितना कोई बात करता है, इनको निकालने की कोशिश करता है, ये और ज्यादा कश्मीर कश्मीर का गाना गाना शुरू कर देते हैं। इससे पहले जो आर्मी चीफ रह चुके जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, उनका तो ये भी कहना था कि जी 10-20 साल के लिए इस मुद्दे को उठा के जो है वो आ, कहीं साइड पे रख दीजिए और उसके बाद भारत से ट्रेड की बात कीजिए, भारत से मिलने जुलने की बात कीजिए, भारत से टर्म्स ठीक करने की बात कीजिए। लेकिन एक बार फिर आर्मी चीफ जो इस वक्त के आर्मी चीफ है Pakistan के, जब अमेरिका के विजिट पर हैं, उन्होंने वहां जाकर एक बार फिर कश्मीर कश्मीर का राग अलापा है और।
यकीनन उसके बाद आ, क्या जवाब आया होगा? वही जवाब आया होगा जो पिछले कई बार आ चुका है, यानी कि कोई रिजल्ट नहीं और नंबर आए होंगे जीरो। और मगर अजीब सी बात है कि इतना कुछ होने के बाद जो लोग मुल्क को चलाते हैं, जिनके हाथ में कंट्री की भाग दौड़ होती है या जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं, मेरा ख्याल है थोड़ी सी तो उनको अक्ल होनी चाहिए कि उन्होंने क्या बात करनी है, कहाँ जाकर करनी है और क्या बात नहीं करनी है। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कुछ देखने को मिलता नहीं है। Pakistan को चलाने वाली Pakistan की आर्मी है, Pakistan की एजेंसीज हैं, ये पॉलिटिशियन तो सामने वैसे ही बिठा दिए जाते हैं बेचारे पपेट के तौर पे कि जी ठीक है ये भी हैं, मगर असल में तो जो Pakistan को चला रही है, Pakistan की एजेंसीज चला रही हैं, तो क्या उनको ये बात समझ में नहीं आ रही कि अब आप कश्मीर कश्मीर करना बंद कर दीजिए, अपने मुल्क के अंदर आप तवज्जो दीजिए और यहाँ पर कुछ डेवलपमेंट कीजिए, बल्कि आपके पास जो कश्मीर का एक हिस्सा है वहां पर कोई सोचिए कि कोई सऊदी अरेबिया, यूएई या कोई और गल्फ कंट्री से आए और यहाँ पर भी मॉल बना दे, यहाँ पर भी रोड्स और बाकी चीजें जो है वो अच्छी हो जाएं जैसे भारत कर रहा है, तो शायद आपको भी कुछ बेहतर लगे और कश्मीर के लोग भी खुश हो। लेकिन ऐसा कुछ करते हुए हमारे लोग दिखाई नहीं दे रहे। हाँ, ये जरूर है कि हर थोड़े दिन के बाद अमेरिका या कहीं ना कहीं जाके या यूनाइटेड नेशन में जाकर जो है वो कश्मीर कश्मीर करना नहीं भूलते, और ये कब तक चलता रहेगा मालूम नहीं। बात हम करेंगे काकड़ साहब की। जी हाँ, अनवारुल हक काकड़ साहब जो आजकल केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं और इनके लिए भी कई जगह से जो है ये बात की जा रही है कि भाई आप इलेक्शन करवा दो ताकि काकड़ साहब से जान छूटे, क्योंकि काकड़ साहब की जिस किस्म की स्टेटमेंट आती है वो सुनने के बाद इंसान अपना सर ही पीट सकता है, उस, उसका मतलब उनको शाबाशी नहीं दे सकता, ये नहीं कह सकता कि वाह क्या बात की है। तो बिल्कुल ऐसे ही काकड़ साहब ने जो रिसेंटली अभी एक स्टेटमेंट कश्मीर को ही लेकर दिया था, उसमें काकड़ साहब का ये कहना था कि जी कश्मीर के लिए 300 बार जंग लड़ सकते हैं भारत से, मतलब ये कि 299 टाइम्स तो आ, इनको पूरा यकीन है कि हम हारने वाले हैं, वरना ये भी कह सकते थे ना कि भारत के साथ हम चार जंगें और लड़ सकते हैं, भारत के साथ हम दो जंगें और लड़ सकते हैं, भारत के साथ हम पांच जंगें और लड़ सकते हैं, भारत के साथ हम तीन जंगें और लड़ सकते हैं, लेकिन 300 जंगें लड़ सकते हैं बोला काकड़ साहब ने। इसका मतलब है काकड़ साहब को भी अच्छे से पता है कि मतलब जीतने वाले हम हैं नहीं, तो उन्होंने कहा होगा फिर जंग पे जंग, जंग पे जंग, जंग पे, वो जैसे सनी देओल कहते थे ना तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तो वही मुझे लगता है कि वो जंग पे जंग, जंग पे जंग करके और 299 टाइम्स तो काकड़ साहब के, के हिसाब से मेरे ख्याल से जो काकड़ साहब ने कहा है कि 299 टाइम्स तो हम लोग यकीनन भारत के साथ वो जंग हारने वाले हैं कश्मीर पे, इसलिए कि अगर हम जीत जाएंगे तो फिर हम मतलब क्यों लड़ेंगे, अगर हम पहली और दूसरी बारी में ही जीत जाएंगे तो फिर 300 टाइम्स जंग कैसे होगी? जंग 300 टाइम्स तो तभी होगी ना जब हम जीत ही नहीं रहे होंगे, बार बार पिट के आ रहे होंगे, बार बार पिट के आ रहे होंगे। लेकिन बात सारी ये कि जो लास्ट जंग होगी यानी 300 टाइम्स उन्होंने कहा है, तो जो लास्ट होगी उसमें क्या होगा, आ, सोचने वाली बात ये। चले 299 टाइम्स तो हम हार गए, ठीक है ना, हम वापस आ गए, फिर हम गए, फिर वापस आ गए, फिर गए, फिर आ गए, फिर गए, फिर आ गए, कभी हथियार डाले, कभी नहीं डाले, कभी आ, कुछ और कभी कुछ, वो आप समझ जाइए मैं क्या कह रही हूँ। लेकिन आ, मतलब जब 300 कंप्लीट करेंगे उस वक्त क्या होगा? जंग जीतने वाले हैं या हारने वाले हैं, हथियार डालने वाले हैं, हाथ जोड़ने वाले हैं, या तोबा करके Modi जी से कहने वाले हैं कि हम तो मजाक कर रहे थे। कुछ भी हो सकता है, हम ऐसा भी कर सकते हैं। लेकिन खैर काकड़ साहब, आपकी बात से मुझे बहुत अफसोस हुआ है, बहुत ही अफसोस हुआ है। और अब मैं तो बहुत समझ रही थी कि हमारी जो जंग है, हमारी जो नंबर वन एजेंसी है, हमारी जो नंबर वन लोग हैं, वो जाकर India के ईंट से ईंट बजा देंगे और गज़वा हिंद भी कर लेंगे और उसके बाद हम दिल्ली पे भी कब्जा कर लेंगे। वैसे दिल्ली तो मेरा अपना है, मेरा ननियाल है और आ, मेरी मदर वहां से आई थी, तो इसलिए वहां पे तो खैर मैं कभी भी जा सकती हूँ और कभी भी कह सकती हूँ कि दिल्ली मेरा है। तो आ, लेकिन सर ये सारी चीजें हम करने की सोच रहे थे और आपने कह दिया कि 300 टाइम्स जंग करेंगे। इसका मतलब, जैसे मैं कब से कह रही हूँ कि इसका मतलब है 299 टाइम्स तो हार पक्की है। तो सर फिर लास्ट टाइम में भी फिर मान ही जाइए कि उसके बाद भी फिर हारना ही होगा ना, मतलब इतनी जंगें करेंगे फिर भी कुछ नहीं हासिल है। तो बेहतर ये नहीं है कि अपनी हार मान लीजिए या इंसान के पुत्र बन जाइए। और उसके बाद ये जो हमें एक आदत सी पड़ गई है ना हर जगह पे जाके पंगे लेने की, वो वो आदत हमें छोड़नी पड़ेगी। एक मिनट, एक मिनट, हौसला हौसला। एक तो ये मैंने आ, आ, लगा दिया, आपने देखा ना, क्या कहते हैं इसको, क्रिसमस ट्री। जी हाँ, क्रिसमस ट्री, मैं फैमिली ट्री बोलने वाली थी, क्रिसमस ट्री। और बहुत से लोग मुझे कह रहे थे आपका क्रिसमस ट्री कहाँ है, आपका क्रिसमस ट्री कहाँ है। तो मैंने कहा चलो जाके ढूंढ लेते हैं। तो मैंने फिर इसको निकाला स्टोर से, झाड़ पहुंच के, दो साल से मैं इसी को लगा रही हूँ क्योंकि मेरे पास नया खरीदने के पैसे वैसे तो है नहीं। तो मैंने कहा चलो इसी को चमका के धो धा के इसी को है ना ड्राई क्लीनर से करवा के, इसको मैं इधर लगा दिया मैंने। खैर एनीवे, ये मैं आपको अपनी गुर्बत की कहानी नहीं सुना रही थी, मैं आगे बढ़ती हूँ। आगे बढ़ती हूँ तो मैं आपको ये बता दूं कि जी हमारे जो जजेस हैं, यानी कि जो Pakistan की सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, और उनके बारे में ये जी नोटिफिकेशन आया है कि वो या उनकी फैमिलीज जब ट्रेवल करेंगे तो उनका उनको चेक नहीं किया जाएगा। यानी चेक करने से मतलब ये नहीं कि उनका सामान चेक नहीं होगा, सामान तो उनका चेक होगा, वो जो स्कैन करते हैं ना उस, उसमें तो हो जाएगा सामान चेक, लेकिन वो जो जाते हैं ना, आप एक अलग रूम में जाते हैं, वहां पे लेडीज के लिए अलग लेडीज होती हैं, जेंट्स अलग जाके चेक करवाते हैं कि भाई कोई ड्रग्स तो नहीं ले जा रहे, कोई गोला बारूद, कोई चाकू वाकू इस तरह की चीज तो नहीं ले जा रहे, तो वो चेकिंग नहीं होगी। अब वो चेकिंग नहीं होगी, जजेस की भी नहीं होगी, जजेस की फैमिलीज की भी नहीं होगी। अब ये फैसला क्यों किया गया? वैसे तो कहा जाता था कोई वीआईपी कल्चर नहीं है Pakistan में, वीआईपी कल्चर नहीं होगा, लेकिन जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, आपसे मुझे बड़ी मायूसी हुई है, इसलिए कि मैं तो बड़ा पसंद कर रही थी कि आपकी बातें और आपका अंदाज काम करने का, लेकिन ये आपने क्या किया है कि यानी जजेस को चेक नहीं किया जाएगा, उनकी फैमिलीज को चेक नहीं किया जाएगा। क्या पता यहाँ से कोई लेके निकल जाए, क्योंकि ये तो कहीं नहीं लिखा हुआ ना कि जजेस की फैमिलीज में से कोई सूंघ नहीं सकता, कोई खा नहीं सकता या कोई कुछ और नहीं कर सकता। तो आ, मेरा ख्याल है ऐसा नहीं होना चाहिए। जो आम सिटीजन्स को जिस तरीके से चेक किया जाता है, आम सिटीजन्स के साथ जो सलूक किया जाता है, वही सलूक जो है वो हमारे जजेस और उनकी फैमिलीज के साथ भी होना चाहिए और वही सलूक हमारे एजेंसीज और आर्मी वालों के साथ भी होना चाहिए। इवन पॉलिटिशियन जो भी हमारी अपर क्लास है ना, क्योंकि पहले तो खैर ये होता था कि लोग अपने खानदान की वजह से अपर क्लास या लोअर क्लास कहलाते थे, अब पैसे की वजह से हो गई। यानी कोई आदमी कहीं से भी उठकर आए, अगर उसके पास पैसा आ गया ना तो Pakistan में उसको अपर क्लास का कहा जाता है, चाहे वो एकदम समझे गटर से उठकर आ रहा हो, लेकिन पैसा है तो फिर वो जी वो अपर क्लास है। और अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप चाहे जितने मर्जी अपने खानदान के नवाबी के किस्से सुना लें, आप लोअर क्लास ही रहेंगे। मगर खैर मैं ये कह रही थी कि बहरहाल ये एक नया चेंज जो है वो लेकर आए हैं और जो जिसपे कि लोग काफी एतराज कर रहे हैं। लोगों का कहना यही है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, मगर खैर Pakistan में बहुत कुछ होता है जो नहीं होना चाहिए। बात हम करेंगे फवाद चौधरी साहब की। जी हाँ, फवाद चौधरी साहब जो हैं उनको एक बार फिर अरेस्ट कर लिया गया। यानी अरेस्ट तो वो पहले ही थे, एक बार फिर अरेस्ट कर लिया गया अदालत के अंदर से, उनको नैब वाले पकड़ के ले गए। जी हाँ, और उनका कहना ये कि जी फवाद चौधरी साहब ने करप्शन की है। अब पता नहीं कौन सी करप्शन की है, ये डिटेल्स अभी नहीं आई है, लेकिन कहा यही जा रहा है पहले से ही फवाद चौधरी साहब अरेस्ट थे और अदालत में जब उन्हें पेशी के लिए लाया गया या उनको वहीं से दूसरी बार जो है वो नैब वाले पकड़ के ले गए। मतलब एक लोग लाते हैं दूसरे पकड़ के ले जाते हैं। ImranKhan के सपोर्टर्स का आजकल यही हाल है, कोई भी घर वापस भेजने के लिए किसी को तैयार नहीं है। मगर ये जरूर है कि इनकी जो मिसेज हैं हिबा फवाद, उनको का उन्होंने कहा है कि जी झेलम जो कि फवाद चौधरी साहब का गढ़ है, जहाँ से फवाद चौधरी साहब इलेक्शन जीतते हैं, लड़ते हैं या कुछ भी करते हैं, तो बिल्कुल फवाद चौधरी साहब के इलाके से आ, उन्होंने ये कहा है कि जी इलेक्शन की तैयारी वो शुरू कर रही हैं। और हिबा फवाद जो है वो इलेक्शन की तैयारी, फवाद चौधरी तो अंदर है तो जाहिर उन्होंने क्या तैयारी करनी है, तो उनकी मिसेज ने कहा है कि जी वो फवाद चौधरी के लिए जो है झेलम में सब तैयारी करके रखेंगी ताकि जैसे ही इलेक्शन हो तो फवाद चौधरी साहब के लिए भी जो है वोट वगैरह लिए जा सके। बात करेंगे पीपल्स पार्टी की। जो तरक्की सिंध में हुई है उसे मुल्क भर में फैलाने का वक्त आ गया है, शाजिया मरी। जी हाँ, ये है शाजिया मरी जो कि पीपल्स पार्टी की मेंबर हैं। उनका कहना यह है जो तरक्की सिंध में हुई है उसे सारे मुल्क में फैला देंगे। प्लीज प्लीज हाथ जोड़ती हूँ मैं आपको, प्लीज खुदा के लिए कुछ तो खुदा का खौफ करें। आप लोगों ने सिंध का जो हाल किया है वो पूरे कंट्री का करने वाले, मतलब हद होती है यार। मतलब ये क्या बात हुई अजीब, मतलब एक तो शर्मिंदा भी नहीं होते हैं हमारे पॉलिटिशियन, इतने ढीठ हैं, इतने ढीठ हैं कि बस ना पूछें। मतलब इन्होंने पूरे सिंध की ऐसी तैसी करके रखी है, पूरे सिंध की इन्होंने ईंट से ईंट बजा दी है और अब ये कह रही हैं कि जो तरक्की, मतलब कौन सी तरक्की, ओ भाई कोई तरक्की दिखा तो दे, मतलब सोशल मीडिया का जमाना है, कौन सी तरक्की आपने की है वो कम से कम अपलोड कर दे, कोई पिक्चर कोई वीडियो कुछ तो बताएं कौन सी अब आपने तरक्की की है। वहां पर बेड़ा गर्क होके रखा हुआ है लाड़काना पूरे सिंध का और कराची और हर शहर जो है उसकी ईंट से ईंट बजी हुई है। और शाजिया मरी साहिबा कह रही है कि हमने बड़ी तरक्की कर ली है। मुझे नहीं पता कि तरक्की से इनका क्या मतलब है, कौन सी तरक्की कर ली है, लेकिन बहरहाल अब इनके ऊपर भी लोग सोशल मीडिया पर जो है वो बहुत इनकी तारीफ कर रहे हैं और बड़े अच्छे अल्फाज में इनकी तारीफ कर रहे हैं और मेरा ख्याल है वो पढ़ भी रही होंगी और यकीनन खुश भी हो रही होंगी, होना भी चाहिए। खैर हम आगे बढ़े और हम आपको दिखा दें जी नवाज शरीफ साहब, जी हाँ, और नवाज शरीफ साहब जो हैं ये आपको दिखाई दे रहे हैं और आ, मियाँ साहब का कहना ये है, यानी कि नवाज शरीफ साहब का कहना ये है कि जी नवाज शरीफ की दहशतगर्दी के खात्मे की पॉलिसी पर अमल ना रोका जाता तो आज दहशतगर्दी दोबारा जिंदा ना होती। ये कहना है जी शहबाज शरीफ साहब का। भाई भाई हो तो ऐसा हो, मतलब कुछ भी हुआ हो ना हुआ हो, भाई की बटरिंग करने में शहबाज शरीफ साहब का कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। बल्कि भाई की क्या, वो तो आर्मी के लिए भी कहते हैं कि हाँ जी मैं आर्मी का ही फेवर में करता हूँ, मैं आर्मी, आर्मी की ही बात करता हूँ, कि हाँ मैं एस्टेब्लिशमेंट का बंदा हूँ। ये भी कई बार शहबाज शरीफ साहब कह चुके हैं। लेकिन बहरहाल मुझे नहीं पता कि नवाज शरीफ साहब ने टेररिज्म के लिए ऐसा कौन सा काम किया था और वो कौन सा काम था जिसको रोक दिया गया, जिसकी वजह से टेररिज्म जो है वो खत्म नहीं हो सकी। अगर शहबाज शरीफ साहब इस बात को भी थोड़ा डिटेल से बता देंगे तो मेहरबानी होगी, वरना तो हम और हमारे जैसे कई लोग जो हैं हम तो सोचते ही रह जाते हैं कि हैं अच्छा आ, ऐसा भी कुछ हुआ था। मुझे नहीं पता कि आखिर ये सारे के सारे अक्लमंद लोग जिन जो हमारे यहाँ जिनको अक्लमंद भी कहा जाता है, ये सबके सब Pakistan में क्यों पाए जाते हैं? और अगर ये किसी और कंट्री में भी हैं, चाहे वो भारत ही क्यों ना हो, तो प्लीज मुझे जरूर बताइएगा ताकि मैं थोड़ा सा कंफर्टेबल फील करूंगी। ठीक है, सिर्फ Pakistan में इस तरह के लोग नहीं होते, दुनिया में हर जगह इस तरह के लोग होते हैं। लेकिन अभी तक तो मैंने यही देखा है कि जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं या जो हमारे पॉलिटिशियन जिस तरह की स्टेटमेंट देते हैं, वहां तो बस देख के बस आप कहते हैं कि भाई ये तो कमाल ही हो गया, मतलब कमाल करते हैं पांडे जी। मगर यहाँ से हम चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हाँ हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिए, लाइक के बटन को क्लिक कर दीजिए। सारे ये काम करने के बाद वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा तो बहुत ही जबरदस्त हो जाएगा। चलती हूँ, जल्दी फिर मिलूंगी। Thank you.